दोस्तों, हम जो कुछ भी हैं वो हमारे माइंड का रियक्शन है हो वी आर, वी आर दा रियक्शन आफ अबर थाउट, वी आर दा रियक्शन आफ अबर माइंड जो जो brain waves हम फेक रहे हैं जो जो मन से विचार हम प्रेशित कर रहे हैं ब्रम्बान की तरफ वही हम बन रहे हैं हम भी हमारा वजूत निर्मित करते हैं अपने कर्मों से अपने विचारों से कर्मों पर विचारों का सीधा सीधा प्रभाव पड़ता है विचारों पर भी कर्मों का प्रभाव पड़ता है कैसे होता है ये कि जैसे आप किसी अच्छे लोगों के साथ कहीं connect हो जाओ आप लोगों को खाना बाट रहे हो आप लोगों की सेवा कर रहे हो किसी act में शामिल हो जाओ आप और आदे गंडे, पंदरा मिनट, एक गंडे वो काम करके आओ तो आपके मन में सेवा भाव के विचार पैदा हो जाएंगे यानि कर्मों ने विचारों को प्रभावित किया और दूसरी तरफ से यह है कि आप टीवी का न्यूस चैनल चालू कर दो और देखो कि यह महामारी फैल गई, इतने मरीज मरे, ऐसा हुआ और वैसा हुआ तो क्या होगा, विचार आपके कर्मों को प्रभावित करेंगे आप गर से निकलों तो आप डरोगे, कहीं बीमारी मुझे ना लग जाए, कहीं मेरा एक्सिडेट नी हो जाए यानि विचार कर्मों को प्रभावित करते हैं, कर्म विचार को प्रभावित करते हैं, इसी में बड़े कंफ्यू हो जाते हैं, हमें विचारों और कर्मों में तालमेल लखना चाहिए अगर हम कर्मों और विचारों में तालमेल रखें तो में मेजिकल रिजल्ट मिलते हैं हम बस यहीं नहीं कर पाते हैं हम डिस्बेलेंस हो जाते हैं हम पता बड़ा विचारों से तो बहुत ज़्यादा पॉसिटिव हैं लेकिन कर्म ऐसे करने लगते हैं फुरा Jaw systematic फुराइं कि निग्टिव करमास की तरफ जल्दी होगयो की जल्दी अट्रेक्टा कि पॉजिटीव करमास की तरफ जल्दी अट्रेक्ट नहीं होते कि कि मैं जब खाना बटने जाता हूं तो आते याते लोग दूर से देखते हूं कुछ बोलते हैं नहीं हाँ और अगर समझो रोड पर मेरा जगड़ा हो जा और मैं किसी को मार पीट रहा हूँ ऐसे तो होता है लेकिन समझो अगर मार पीट रहा हूँ जगड़ा हो पूरी भीड कठी हो जाएगी चारू तरफ लेगिटिविटी लोगों को अपनी तरफ होते हैं क्योंकि जो यहां है वही बाहर है जैसा अंदर वैसा ही बाहर जैसी वाइबरेशन अंदर वैसी ही वाइबरेशन बाहर जो हमारे भीतर है हम उसी से अट्रेक्ट होते हैं कर मैं कार में कहीं आ रहा था मुंबई से तो मेरे साथ एक मेरा दोस्त बैठा हुआ था तो कुछ दुकाने, कुछ होटल सरस्टे में बहुत सरी चीज़े पड़ती है तो कोई बता था रहे तो यहाँ पर लॉक काॉलेज है तो वो जो दोस्त था वो सिर्फ दारू की दुकान देख रहा था तो देखो यहाँ पर वाई शॉक है तो हमारे अंदर जैसे विचार हैं वैसे कर्मा जैसे हमारे कर्मा वैसे हमारे विचार हम इन दोनों में तालमेल और बैलेंस बना कर रखना चाहिए तो आज के विडियो में मैं आपको तालमेल बनाने वाली अफर्मेशन बताता हूँ इसे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा कन्फ्यूज मत होईएगा क्योंकि तो अकसर हम जिन्दिके में बोलते हैं कि हमें जो चाहिए वो मिल जाए तो कि तरह मजा आ जाए तो इसके लिए बहुत ही सिंपल अफर्मेशन मैं अपनी अफर्मेशन बहुत ही सिंपल बनाता हूँ और ये बड़ी मैजिकल होती है अगर आप इन्हें विश्वास पूरों के रिपीट करें तो आज की अफर्मेशन ये रही मैं जो चाहता हूँ वो मुझे मिल जाता है इसके लिए मैं ब्रम्हान का धन्वाद अदा करता हूँ मैं जो चाहता हूँ वो मुझे मिल जाता है इसके लिए मैं ब्रम्हान का धन्वाद अदा करता हूँ मैं जो चाहता हूँ वो मुझे मिल जाता है इसके लिए मैं ब्रम्हान का धन्वाद अदा करता हूँ मैं जो चाहता हूँ वो मुझे मिल जाता है इसके लिए मैं ब्रम्हान का धन्वाद अदा करता हूँ मैं जो चाहता हूँ वो मुझे मिल जाता है इसके लिए मैं ब्रम्हान का धन्वाद अदा कर देता हूँ पाँच बार बोलना है कोई फरमेशन बोलना है पाँच बार बोलना है इसमें 30 सकंड लगते हैं तो आप देखोगे कि ये affirmation बोलने से अपने instruction क्या दिया मैं जो चाहता हूँ वो मुझे मिल जाता है instruction ये दिया तो ये ही होने लगेगा मेरे आपसे हाथ जोड़कर प्रातना है ये affirmations पर अपने ही मन की शक्तियों पर बड़ा विश्वास करें इससे आपको अद्भूत रिजल कुलेगे बहुत बहुत शुकरिया बहुत बहुत दिनवाद जो अपना कीमती समय देकर मेरे वीडियो देखते हैं और अगर अच्छे लगते हो तो जरूर कमेंट बॉक्स में बताईए और चैनल पर रहे हो तो सबस्क्राइब करेंगे बहुत बहुत शुकरिया अपकी हर समस्या का समधान इसे आप घर बैठे अनेकों लोगों पर आजमाए हुए 54 विधिया सीख सकते हैं ये करने में बहुत आसान है और बहुत ही निश्चित रिजल्ट देती है तो सोचिए मत नीचे दिये हुए लिंक पे या वाट्साप नंबर पर आज ही हमें वाट्साप करके अपना ओर्डर दीजिए अब मन और ध्यार हर समस्या का समाधान आपकी जिनगी को एक नया मोर देगी